हरि ओम श्री सद्गुरु परमात्मने नमः। ओम श्री हरये परमात्मने नमः। नमस्कार और वंदन करता हुआ मैं NathBaal NilaBhagat आप सभी के चरणों में प्रणाम करते हुए सभी को यह Vedic Siddhi यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। और श्री रामचरितमानस पारायण के यह दूसरे विश्राम में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। जैसे हमने पहले देखा, satsang किया कि यह Ram katha, यह रामचरितमानस पारायण, इनका एकमात्र भाव और एकमात्र हेतु यह है कि आज अभी पूरा विश्व और हमारी धरती माता, पृथ्वी माता Covid Corona के संकट से जूझ रही है। तो यह कथा का भाव यह है कि यह कथा satsang जो भी हम करें उनका जो पुण्य फल उत्पन्न हो, यह पुण्य फल जीव मात्र को प्राप्त हो। और यह बात हम सब जानते हैं कि जैसी भावना जैसी भावना वैसी सिद्धि, हम जैसी भावना करेंगे ऐसी सिद्धि प्राप्त होगी। तो सब सारे विश्व के कल्याण के हेतु यह कथा हम कर रहे हैं। और पहले भी जैसे हमने satsang किया था कि यह जो कथा है, यह कथा सारे जीव की रोग प्रतिकारक शक्ति, Immunity पावर बढ़े और लोग अच्छे से Covid Corona का सामना कर सके, इस हेतु से यह कथा की जा रही है। तो रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने Ram राज्य में तीन प्रकार के जो ताप है वो कभी भी नहीं प्रवर्तते, ऐसी एक चौपाई है। यह चौपाई का हम गान करेंगे और कथा को आगे बढ़ाएंगे। दैहिक दैविक भौतिक तापा, Ram राज नहीं काहू ही व्यापा। दैहिक दैविक भौतिक तापा, Ram राज नहीं काहू ही व्यापा।
तुलसीदास जी ने जैसे यह जान के सबको प्रणाम किया था, सिया Ram मही सब जग जानी, करहु प्रणाम जोरी जुग पानी, ऐसे तुलसीदास जी ने यह भी स्पष्ट तौर से कह दिया है। और हमारे shashtra भी स्पष्ट तौर से यह कहते हैं कि जहाँ पे भगवान का नाम हो, जहाँ पे भगवान की कथाएं चल रही हो, जहाँ पे भगवान का राज्य हो, राज हो, वहाँ पे यह तीनों प्रकार के जो ताप है, आधिदैविक, आधिभौतिक और आध्यात्मिक, यह तीन प्रकार के दुख रहते हैं, यह तीन प्रकार के ताप है, यह ताप कभी भी नहीं व्यापते। तो अगर हम सब भी अपने हृदय में श्री Ram नाम का बीज डाल के उनका वटवृक्ष बना लें, भगवान के शरण में चले जाए, तो हम सब भी सारे दुखों से सुरक्षित हो जाएंगे। पर ये चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है कि जो भी संत महात्मा है, ऋषि मुनि है, भक्त है, सिद्धगण है, वह शरीर का ध्यान रखते हुए भी उनको इतना महत्व नहीं देते। किसी को प्रश्न होता है कि भाई यह भगवान की बहुत भक्ति कर रहा था, इनको तो इन्फेक्शन हो गया, मृत्यु हो गई, यह संत महात्मा थे। तो यह बात हमें समझने की ज़रूरत है कि जो कोई भक्त भक्ति में आगे बढ़ता है, कोई संत महात्मा भजन satsang करते आगे बढ़ते हैं, कोई योग सिद्ध योगी है वो योग करके आगे बढ़ते हैं, तो धीरे धीरे उनको यह अनुभव विदित हो जाता है, उनको पता चल जाता है कि यह मैं शरीर नहीं हूँ, मेरे शरीर के अंदर बैठा हुआ जो जीवात्मा है वही मेरी सच्ची पहचान है। और अंत समय में उन लोगों को अगर कोई रोग भी लग जाए जो दूसरे लोगों को पीड़ादायक लगे, कष्टदायक लगे, पर संत महात्मा, ऋषि मुनि, भक्त, सिद्ध योगी, उनको शरीर में कुछ भी हो जाए, उनको कष्ट, पीड़ा उनका अनुभव ही नहीं होता, क्योंकि हर हमेश वो ध्यानस्थ रहते हैं और समाधि अवस्था में रहते हैं। वो रामकृष्ण परमहंस के जीवन का यह एक प्रचलित बात है कि अंतिम अवस्था में वो जब बेड रिडन थे, उस टाइम, उस समय पे उनके भक्तों में से एक कोई तो डॉक्टर थे जो भगवान को इतना नहीं मानते थे, तो फिर भी रामकृष्ण परमहंस उनसे बहुत प्यार करते थे। तो रामकृष्ण परमहंस की ऐसी अवस्था देख के उनके आंखों में आंसू आ गए थे।
तब रामकृष्ण परमहंस ने उनको कहा था कि बेटा अभी भी तू ये समझ नहीं रहा है, अंदर से तो मैं भगवान के साथ जुड़ा हुआ हूं और तू ये देख के दुखी हो रहा है, ये तो शरीर की अवस्था है। तो किसी को यह शंका नहीं होनी चाहिए कि यह भाव करके हम कर रहे हैं आ, तो हम कभी निरोगी ही रहेंगे, रोग लागू नहीं होगा। नहीं होगा, पर हम ऐसी अवस्था में पहुंच जाएंगे कि उस रोग का जो असर है वो शरीर तक ही सीमित रहेगा, मन से हम आकुल व्याकुल नहीं होंगे। कृष्ण भगवान ने गीता में जो स्थित प्रज्ञ अवस्था की है उस अवस्था को हम प्राप्त हो जाएंगे। इसीलिए तुलसीदास जी ने यह बात कही है कि Ram राज्य में ये तीनों प्रकार के ताप व्याप्त नहीं है। अब हम Ram katha आगे बढ़ाएंगे। पहले विश्राम में Ram नाम वंदना, वहां पे हमने विश्राम लिया था। अभी रामचरितमानस का ये दूसरा विश्राम की शुरुआत है, तो वहां पे भी Ram नाम वंदना आगे बढ़ती है। तुलसीदास जी ने बहुत लिखा है नाम वंदना पे। तुलसीदास जी ही क्यों, आप किसी भी संत महात्मा के पास चले जाओ, किसी भी सिद्ध पुरुष के पास चले जाओ, किसी भी गुरु के पास चले जाओ, तो वो नाम ही देते हैं आपको, नाम देना ऐसे बोलते हैं। तुलसीदास जी आगे कहते हैं नाम वंदना में, नहीं कलि कर मन भगति विवेकु, Ram नाम अवलंबन एकु। स्पष्ट तौर पे तुलसीदास जी यहाँ पे कह रहे हैं कि यह कलयुग में विवेक, भक्ति, कर्म, ये सारी चीजें पीछे छूट जाती है। बस हर किसी को एक अवलंबन किसका करना चाहिए, तो कि हर किसी को मात्र और मात्र भगवान के नाम का अवलंबन करना चाहिए। फिर से एक बार कहना चाहूंगा, कोई Ram का नाम ले, कोई कृष्ण का नाम ले, कोई माता दी का नाम ले, कोई अपने गुरु का भी नाम क्यों ना ले ले, जिस जिस भगवान पे श्रद्धा हो उस भगवान का नाम लो, पर नाम के आश्रित हो जाओ, नाम के शरण में चले जाओ, भगवान के शरण में चले जाओ। आगे की कथा उसमें आगे की जो कथा है उसमें अब तुलसीदास जी बताते हैं कि यह कथा कहाँ कहाँ चल रही है। तो यह कथा याज्ञवल्क्य जी ने भारद्वाज मुनि को सुनाई थी। शिवजी महाराज सदैव यह कथा पार्वती जी को सुनाते रहते हैं और काकभूषुंडी महाराज जो है वह भी यह कथा हरदम सुनाते रहते हैं। झाग बलि जो कथा सुहाई, भरद्वाज मुनि बरही सुनाई। कहि हो सोई संवाद बखानी, सुनहु सकल सज्जन सुखुमानी। शंभो किन्ह यह चरित सुहावा, बहुरी कृपा करी उमहि सुनावा। सोई शिव काग भुसुंडी दीन्हा, Ram भगत अधिकारी चीन्हा। यह कथा जो प्रयागराज है वहाँ पे भारद्वाज मुनि ने बहुत प्रार्थना की थी। तब याज्ञवल्क्य वहाँ उनके आश्रम में रुक गए और भारद्वाज मुनि को कथा सुनाने लगे। पार्वती जी माता को शंकर भगवान ने यह कथा सुनाई, जिनसे पार्वती जी का संशय नाश हो गया। और काकभूषुंडी महाराज ने यह कथा, काकभूषुंडी महाराज तो यह कथा कहते ही रहते हैं। गरुड़ जी को भी जब संशय था तब भगवान ने गरुड़ जी को काकभूषुंडी के पास भेजा था। काकभूषुंडी के आश्रम में जाके ही उनके मन को शांति मिल गई थी और फिर काकभूषुंडी के मुख से गरुड़ जी ने यह कथा सुनी थी। और आज भी इसी समय काकभूषुंडी महाराज यह कथा हरदम प्रतिपल सुनाते रहते हैं। अब यह कथा कैसी है रामचरितमानस? तो यह रामचरितमानस की कथा ऐसी है कि जो गंगा नदी, पावनी गंगा नदी है, वहाँ लोगों को जाना पड़ता है, पर यह Ram katha जो है वो लोगों के घर घर तक पहुँचती है। जैसे अभी यह कथा आपके घर तक, आपके हृदय तक पहुँच गई जैसे। तो तुलसीदास जी कहते हैं कि यह कथा में स्नान करके लोगों का शरीर तो ठीक, पर मन, बुद्धि, हृदय सब पवित्र हो जाता है। रामचरितमानस एहि नामा, सुनत श्रवण पाई विश्रामा।
यह रामचरितमानस की कथा कैसी है? तो कि रामचरितमानस की जो कथा सुनता है उनको क्या प्राप्त होता है? तो उनको विश्राम की प्राप्ति होती है। जैसे शिवजी महाराज ने विष पी के, विष समुद्र मंथन में विष उत्पन्न हुआ था, विष धारण किया और वो विष के साथ Ram Ram सदा जपते रहते हैं तो विश्राम हो गया। तो शंकर भगवान की जैसी स्थिति हर कोई साधक प्राप्त कर सकता है, मात्र और मात्र Ram नाम के आश्रित होकर। ऐसा Ram नाम का प्रताप है, ऐसा रामचरितमानस का प्रताप है। अब कथा का क्रम जो आगे बढ़ता है उसमें यह वर्णन है कि कुंभ का मेला जो हो रहा था प्रयागराज में, तब सब लोग आए थे। अब देखो कितने साल, हजारों साल से यह परंपरा चल रही है कुंभ मेले की। तब प्रयागराज में कुंभ आया था, सब ऋषि मुनि संत महात्मा आए हुए थे। उसी समय वहां पे भरद्वाज मुनि और याज्ञवल्क्य जी का मिलन हुआ था और वहां यह कथा सुनाने की शुरुआत की थी। आइए उस कथा सागर में हम डूब जाए। अभी तो परम पवित्र कुंभ मेला हरिद्वार में चल रहा है, तो हरिद्वार के कुंभ मेले में भी मानसिक स्नान बैठे बैठे करें और प्रयागराज में भी यह कथा satsang रूपी सागर में हम डुबकी लगाए। भरद्वाज मुनि बसहि प्रयागा, तिन्हि Ram पद अति अनुरागा। तापस समदम दया निधाना, परमारथ पथ परम सुजाना। भरद्वाज मुनि प्रयागराज में बसते हैं और उनका अनुराग कहाँ पे है? Ram पद में। हरि चरण दुख हरण, हरि चरण है, हरि शरण है, भगवान का जो चरण है, भगवान के शरण है, वो दुख हरण है। ऐसा है, सारे दुखों का वो नाश कर देता है। जैसे छोटा बच्चा हो, उसको खिलौना चाहिए, उनकी माँ का, माँ की गोद चाहिए, पिता का प्यार चाहिए, तो बच्चा क्या करेगा? रोने लगेगा। जैसे ही बच्चा रोता है, माँ पिता अपना कार्य सब काम छोड़ के उनको ले लेते हैं, गोद में बिठा देते हैं। वैसे ही अगर हरि के चरण में, भगवान के शरण में हम चले गए, जीव उनके शरण में चला गया और रोने लगा, रामकृष्ण परमहंस रोने लगते थे, श्री चैतन्य महाप्रभु रोने लगते थे कीर्तन करते करते। और आज भी यह भाव हम कितने सारे साधकों में देखते हैं। जब कहीं पे आरती हो रही हो, घंटनाद हो रहा हो, मृदुंग बज रहे हो, कहीं पे भगवान के नाम चल रहे हो, तो किस कोई ना कोई साधक के आंखों में से ऐसे ही अश्रु निकलते रहते हैं। तो भरद्वाज मुनि का अनुराग, अनुराग कहाँ पे था? भरद्वाज मुनि का अनुराग था वो Ram पद में था। और, और क्या चीजें थी उनके पास? तप, सम, दम, दया, ये सारी चीजें, ये सारे लक्षण जो है उत्तम भक्त, उत्तम साधक के लक्षण है, ऋषि मुनि संत महात्मा के लक्षण है। और उनका पथ क्या था? परमा रथ पथ परम सुजाना। उनका पथ था परमारथ। खुद के स्वार्थ के लिए तो जीवन बहुत सारे लोग जीते हैं, पर परमारथ किसी और के लिए जीवन जीना यह सबसे बड़ी बात है। यह किसी की वाहवाही की बात नहीं है, पर समझो ये टेलीपैथी और भाव जगत में कैसी चीजें चलती है। मैं रामचरितमानस की कथा करने वाला था, ये दस पंद्रह दिन से मेरे आ, मन में चल रहा था। या महाराष्ट्र में बहुत सारे केस चल रहे हैं, पूर्ण लॉकडाउन की शक्यता थी, तो यहाँ पे कहीं पे भी लोगों के बीच में जाके Ram katha करना संभव नहीं था। तो मनोमन मैंने सोच लिया कि अब मैं यूट्यूब चैनल क्रिएट करूँ, Ram katha करूँ। और यह चीज़ मैंने पब्लिक नहीं की थी, इनका मैंने आ, कहीं पे आ, पोस्ट डाल के पब्लिश नहीं किया था, व्हाट्सएप फेसबुक कहीं पे किसी को भी नहीं बताया था। तब आप देखो कि उसी समय मेरे एक दोस्त थे जो कोग्निजेंट में आ, मेरे साथ काम करते थे, शायद अभी भी वो कोग्निजेंट में है, गुजराती भाई विशाल पटेल जो भी यूके में है। उनका ऐसे ही तीन चार दिन पहले मुझे मैसेज आया और वो मुझे आ, काम करते समय भी वो मुझे मिलते थे तो महाराज महाराज ही बोला करते थे। आ, जब मैं IT professional था तब, Ram Ram महाराज, जय श्री कृष्ण महाराज ऐसे। तो उनका आ, मैसेज आया कि महाराज क्या कर रहे हो, कुछ सत्यनारायण कथा यज्ञ हवन कुछ कर रहे हो क्या, आ, कुछ भी करो, कुछ भी ज़रूरत हो तो बताना। तो मैंने बोला कि नहीं नहीं, आ, मैं ऐसे Ram katha करने की सोच रहा हूँ और आ, मास पारायण करूँगा। तो उन्होंने मुझे और कुछ नहीं कहा, बोला कि पूर्ण कथा का खर्च कितना आएगा वो बता दो, आ, मुझे बताना और जल्दी से अकाउंट डिटेल्स और सारी चीज़ें मुझे भेजना। मैंने उनको वो भेज दिया। उन्होंने मुझे दक्षिणा भेजी, अच्छी खासी दक्षिणा थी। फिर भी क्या बोला, जैसे हम गुजराती लोग बोलते हैं फूल नहीं फूल की पांदड़ी, मतलब पूर्ण फूल नहीं, फूल का एक पत्ता मैं अर्पण कर रहा हूं। तो ये परमार्थ हुआ।
मेरे अन्य बहुत सारे दोस्त थे, इंजीनियरिंग में साथ में थे, आ, उनमें से कुछ दोस्त आ, लोग यूएसए में हैं, कुछ जर्मनी में है, कुछ कनाडा में हैं। उन सभी का भी मुझे पर्सनली मैसेज आया। एक मेरा दूसरा दोस्त है जो मोडासा संस्कृत पाठशाला साथ में था, सौरभ करके, आ, Ram katha की पोस्ट डाली तो एक मेरा दोस्त है अनूप, उसने बोला कि तू ये रिकॉर्डिंग है वो अच्छे से माइक में कर। दूसरा दोस्त चिंतन है, उसने अमेज़न में से ढूंढ के निकाला यह माइक अच्छा है। तो तीसरा दोस्त जो है जो डाकोर का है, और मैं उनके साथ इसलिए जुड़ा हुआ कि डाकोर का नाम आते ही रणछोड़ राय जी का स्मरण हो जाता है। बोल श्री रणछोड़ राय जी की जय। हम जय रणछोड़ जय रणछोड़ ही किया करते एक दूसरे को। तो सौरभ ने बोला कि मैं सबसे छोटा हूँ, छोटे भाई की आ, काम करने का मुझे आ, यह दो। और उसने तुरंत ही एड्रेस मांगा और बोला कि मैं माइक ऑर्डर करके आपको भेज देता हूँ। Ram भगवान जब सेतु निर्माण कर रहे थे तब बोलते हैं ना गिलहरी, छोटा सा कंकड़ लेके भी वो डाल रही थी। यह घड़ी में मैं सभी मेरे दोस्त परिवार वाले जो भी यह कथा सुन रहे हैं उनको, और जो भी यह कथा में भगवान के नाम पर दान और दक्षिणा दे रहे हैं, उन सभी का धन्यवाद, अभिवादन स्वीकारता हूं। और यह लक्षण कैसा हुआ? यह किसी को दान देना, तप करना, यज्ञ करना, भगवान के नाम लेना, परमार्थ पथ सुझाना, कि परमार्थ खुद के लिए नहीं पर दूसरों के लिए जीवन जीना। अब वहां पे उनको याज्ञवल्क्य मतलब झागवल्क्य तुलसीदास जी कहते थे, उनके साथ उनका मिलन हुआ और भारद्वाज भारद्वाज मुनि ने उनके चरण में अपना सिर निवाया और भारद्वाज मुनि ने प्रश्न पूछा याज्ञवल्क्य जी को कि जैसे मीठे मोर भ्रम भारी, कहु सो कथा नाथ विस्तारी। जाग बलिक बोले मुस्काई, तुम ही विदित रघुपति प्रभुताई। Ram भगत तुम मन क्रम बानी, चतुराई तुम्हारी मैं जानी। चाहु सुने Ram गुण गूढ़ा, किनहु प्रसन्न मनहु अति मूढ़ा।
माफ़ कर दीजिएगा, पर कथा कहते समय आ, मुझे अश्रु आ जाते हैं, भाव में मैं आ जाता हूँ। मैं सिंपल ऐसे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो कहीं पे मेरी आवाज़ चली जाए, कुछ अलग आवाज़ आए तो माफ़ कर देना। आ, ऐसे भाव में आके अश्रु अपने आप निकलने लगते हैं मुझे। आ, अश्रु आने का कारण क्या था, तो यहाँ पे देखो जो संत महात्मा है ना, ये उनका परम लक्षण है कि भारद्वाज मुनि ने उनको पूछा कि मेरे संशय नाश के लिए मुझे आप Ram katha सुनाइए। तब याज्ञवल्क्य जी क्या कहते हैं भारद्वाज मुनि को, हंसते हुए कहते हैं कि मैं आपको अच्छी तरह से जानता हूँ, आपकी चतुराई मैं जानता हूँ, तुम परम Ram भक्त हो, मन क्रम वाणी मतलब मन से वचन से और तुम्हारा जीवन राममय है। जानबूझ के Ram katha सुनने में तुम्हें बहुत आनंद आता है, इसीलिए आप जो याज्ञवल्क्य जी भारद्वाज मुनि को कहते हैं कि आप इसलिए मेरे मुख से वापिस Ram katha सुनना चाहते हो। फिर क्या बताते हैं, Ram katha शशि किरण समाना, संत चकोर करहि जेहि पाना, ऐसे ही संशय कीन्ह भवानी, महादेव तब कहा बखानी। याज्ञवल्क्य जी कहते Ram katha कैसी है, तो कि Ram katha शशि किरण, चंद्रमा के किरण जैसी Ram katha ये है। ठीक है, अब देखो ved के मंत्र बोलते हैं चंद्रमा मनसो जात स सूर्यो जायत, दीप देवता का ध्यान करते हैं, चंद्रमा का मंत्र बोलते हैं। ये Ram katha को चंद्रमा के किरण जैसा बोला गया है। आ, गीता में भी आता है कि चंद्रमा की किरणों से जो आयुर्वेद की औषधि है उनको पुष्टि मिलती है। चंद्रमा की किरणें इतनी लाभदायी है, इसलिए देखो पूर्णिमा के दिन चंद्रमा के दर्शन का महत्व रहता है। पूर्णिमा के दिन सब पूर्णिमा भरने के लिए जाते हैं। हम मोडासा थे तब शामला जी जाते थे पैदल चल के। मेरे तो बहुत सारे लोग दोस्त जो लोग हैं वो हर पूर्णिमा को जाते थे। बहुत सारे लोग यहाँ महाराष्ट्र से और गुजरात से जो लोग हैं वो गिरनार में दत्त भगवान है उनकी पूर्णिमा भरने के लिए जाते हैं। मेरे ब्रदर इन लो है साले साहब, वो उसने कुछ तो आ, कितनी शायद एक माला 108 जैसी तो पूर्णिमा ऐसे भर ली है। मतलब गिरनार में दत्त महाराज के दर्शन के लिए जाते हैं पूर्णिमा के दिन। तो पूर्णिमा के दिन ऐसे भक्ति करना, Ram नाम लेना, किसी के दर्शन के लिए जाना, पैदल चल के जाना, इन सब का महत्व इसीलिए है कि जैसे सूर्य के किरणों में से विटामिन डी प्राप्त होता है, ऐसे चंद्र की किरणों से औषधि को पुष्टि मिलती है और मनुष्य शरीर को भी शीतलता प्राप्त होती है। तो यहाँ तुलसीदास जी याज्ञवल्क्य के द्वारा यह बताते हैं।
कि Ram katha है वो चंद्रमा के किरण जैसी है। फिर बताते हैं कि भवानी माता मतलब उमा को जो संशय शंका हुआ, शंका हुई थी, तब महादेव जी ने यह कथा सुनवाई थी, यह कथा पार्वती जी माँ को बताई थी। अब यह कथा की शुरुआत ऐसे होती है कि शिवजी महाराज और भवानी वह दोनों ऐसे निकले थे घूमने के लिए। तब उन्होंने देखा कि Ram और लक्ष्मण नासिक पंचवटी के किनारे आए हुए हैं, सीता माता का हरण हो चुका है और इसीलिए Ram भगवान अपनी ललित नर लीला करते हुए उनके आंखों में से अश्रु बह रहे हैं। और Ram भगवान को देख के Shiv भगवान जो भी अपने विमान लेके जा रहे थे वहां से मनोमन वंदन किया और शिवजी महाराज ने शिवजी महाराज ने उनको प्रणाम किया वहां से। तब पार्वती भवानी माता को मन में शंका संशय हुआ कि यह मेरे पतिदेव ऐसे मनुष्य को क्यों प्रणाम वंदन कर रहे हैं। इसलिए उनकी परीक्षा करने के लिए सीता माता का रूप लेके वह Ram भगवान के पास गए। तब Ram भगवान ने उनको पहचान लिया, नमन वंदन किया और कहा कि अरे मां भवानी, आप यह सीता माता के रूप में कैसे? तब मां भवानी को बहुत ही अंदर से दुख हुआ और वो वापिस शिवजी के पास चले आए। तब यह पंक्ति है, होई ही सोई जो Ram रचि राखा, को करि तर्क बढ़ावे साखा। शिवजी महाराज को अंदर से पता था कि यह मेरी पत्नी भवानी है, वो उनकी परीक्षा लेने के लिए गई है, ऐसा है। पर मनोमन भगवान ने क्या सोचा, शिवजी भगवान ने, कि जो भी होगा Ram रचि राखा होगा, मतलब Ram भगवान ने जो भी आ, लिखा हुआ होगा वैसे ही होगा। और सामान्य मनुष्य क्या करते हैं कि तर्क बढ़ाते रहते हैं, ये तर्क लगाते वो तर्क लगाते हैं। बहुत ज्यादा तर्क लगाने की कहीं पे भी जरूरत नहीं होती, वैसा है। तर्क लगा के, तर्क करके, ठीक है, सीधा तर्क करो, भलाई के लिए तर्क करो, उससे किसी का कल्याण हो तो ठीक है। कुतर्क नहीं करना चाहिए। कुतर्क क्या उत्पन्न होता है, पूर्ण सत्यता हमें पता नहीं रहती, किसी के ऊपर शक शंका करते हैं हम, तर्क लगाते हैं, हमें पता नहीं होता कि सामने वाले मनुष्य का भाव क्या है, आ, आ, सही में वो ऐसा करना चाहता था या गलती से हो गया उनसे, या कुछ चीज़ें अनकंट्रोलेबल होती है तो आ, कोई व्यक्ति है वो करना चाहे भी आ, फिर भी कुछ नहीं हो पाता, ऐसा होता है। ठीक है, आ, लोग राजनीति की बहुत चर्चाएं करते रहते हैं, कोई भी प्रधानमंत्री हो, कोई भी मुख्यमंत्री हो, कोई भी पार्टी हो, किसी भी पार्टी का शासन हो। अब सोच लो कोई सांसद है, कोई <clears throat> धारासभ्य है, वो बहुत अच्छा है, अच्छा कार्य करना चाहता है, आदेश देगा, अधिकारियों को काम करना होगा। कोई अधिकारी अच्छे रहते हैं, कोई यह रहते हैं, अधिकारी भी अच्छा कार्य करने के लिए सोच रहा है, वो किसी और को ऑर्डर देगा तो ये हायरार्की में नीचे नीचे तक सारी चीज़ें आएगी, ऐसा है। अब कहीं पे भी बीच में कुछ चूक हो जाती है, कहीं पे कंडीशंस फेवरेबल नहीं रहते, कुछ भी चीज़ें होती है, ठीक है। आ, फल आने के लिए बहुत सारी चीज़ें हेतुभूत रहती है, तो पता नहीं चलता कि आ, इसमें कहाँ क्या किनसे को आ, कैसी गलती हो गई, तो कुतर्क नहीं करना चाहिए। तो शिवजी महाराज कहते हैं कि क्यों मैं ऐसा सोचूं, जो Ram भगवान ने रची रखा, जो भी आ, किया होगा वो हो जाएगा, आ, काहे को मैं तर्क ऐसे करूं। तो यहाँ पे आ, जैसे Ram भगवान ने पहचान लिया, वंदन किया, प्रणाम किया और बोला कि आप सीता माता के रूप में कैसे, तो तुरंत ही आ, सती माँ है वो आ, दौड़ के शिवजी महाराज के पास आ, आ गए। थोड़े डरे हुए थे। शिवजी महाराज ने देखा, शिवजी महाराज ने पूछा कि क्या हुआ, बात हुई कि नहीं। तो सती माता ने ऐसा कुछ बताया नहीं, आ, सिर्फ ऐसा कहा कि मैं वहां गई थी और मैंने नमन वंदन किया और वापस आ गई। पुनि पुनि नाई Ram पद सीसा, चलित हाँ जह रहे गिरीसा। गई समीप महेश तब हसी पूछी कुशलात, लीन ही परीक्षा कवन विधि कहु सत्य सब बात। अब वहां से शिवजी के पास सती माता आए। यहाँ पे ही यह दूसरा जो विश्राम है आ, उनकी समाप्ति होती है। फिर से हम श्री भगवान Ram के चरण में, शंकर भगवान, विष्णु हरि, सदगुरुदेव उनके चरण में प्रार्थना करेंगे कि यह जो Ram katha है, यह Ram katha का पुण्य फल हर जीव मात्र को प्राप्त हो, सबकी रोग प्रतिकारक शक्ति Immunity बढ़े, ऐसे भाव रखते हुए नमन प्रार्थना वंदन करते हैं। फिर से मैं सभी को यह बताना चाहूँगा कि यह रामचरितमानस पारायण पूरा परम पवित्र चैत्र मास से पूरे महीने भर चलेगी। आप में से कोई भी यह रामचरित Ram katha में सहभागी होना चाहते हैं, आपका कोई बर्थडे आ रहा है, किसी की तिथि आ रही है, आ, कोई पितृ है, माता पिता चल बसे हो, माता पिता हो आपके परिवार में, उनके नाम पे, आ, किसी के जन्मदिन का सेलिब्रेशन उत्सव मनाना हो उनके नाम पे, कैसे भी प्रकार से आप अगर कोई किसी भी प्रकार की दान दक्षिणा या अन्य कोई भी हेतु या अन्य कोई भी चीज़ आप पहुंचाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, तो कृपया करके संपर्क कीजिएगा। और मिलजुल के फिर से हम प्रार्थना करें कि पूरे विश्व का कल्याण हो, हर जीव मात्र का कल्याण हो। नमः पार्वती पतये हर हर महादेव हर। ओम शांति शांति शांति।